बनाने के लिए 250 ग्राम प्याज काट लेंगे, दो टमाटर काट लेंगे 250 ग्राम मटर ले लेंगे, खड़े गरम मसाले ले लेंगे, दो कली लहसुन ले लेंगे, मटर पनीर मसाला ले लेंगे, आधा किलो पनीर ले लेंगे, चम्मच गरम मसाला ले लेंगे, एक चम्मच हल्दी ले लेंगे, बारीक कटे हुए अदरक ले लेंगे, दो मिर्चें ले लेंगे, थोड़ा मगज ले लेंगे, एक चम्मच खसखस ले लेंगे। अगर आपके पास खसखस नहीं है तो बिना आप खसखस के भी बना सकते हैं। चम्मच गरम मसाला ले लेंगे। किलो मटर पनीर बनाने के लिए कम से कम हमें डेढ़ सौ ग्राम तेल चाहिए। तेल गरम हो जाए तो इसमें हमें एक चम्मच ज़ीरा डाल देना है। फिर तेज पत्ता डाल दें, लाल मिर्च, फिर खड़े गरम मसाले डाल दें, फिर लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। लहसुन हल्का सुनहरा हो जाए तो इसमें हमें अदरक का पेस्ट डाल देना है। मिर्चें भी डाल दें। लहसुन अदरक सुनहरा होने के बाद हमें इसमें प्याज ऐड कर देना है। एक कटोरी दूध ले लेंगे और थोड़ी मलाई दोनों को मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम उसमें डाल देंगे मटर पनीर का मसाला
बोला ना
और उसमें गरम मसाले डाल लेंगे
थोड़ी देर के लिए थोड़ा सा।
और मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स होना चाहिए, ध्यान रखें। और मगज को हम पीस लेंगे। खसखस को दोनों को हमने पीस लिया है। कटे हुए टमाटर को पीस लें। प्याज सुनहरा हो गया है तो इसमें हम ऐड कर लेंगे मलाई और जो मसाले का पेस्ट था। और खसखस और मगज़ का जो पेस्ट है उसे भी ऐड कर देंगे। फिर हल्दी डाल देंगे।
कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे, एक चम्मच, और फिर मिला लें। फिर इसमें हम टमाटर की प्यूरी भी ऐड कर देंगे। सबको साथ में पकाना है। फिर इसको ढक देंगे हम पकने के लिए।
मसाले में तेल छूट गया है। लगभग मसाला हमारा रेडी है तो इसमें हम मटर ऐड कर देंगे। मटर डालने के बाद इसको हम ढक देंगे ताकि हमारी मटर अच्छे से पक जाए। मसाले के साथ हमारा मटर भी पक चुका है। फिर इसमें हम डाल देंगे पनीर। पनीर डालने के बाद इसे चला लें अच्छे से और फिर इसमें अपने अकॉर्डिंग पानी ऐड कर लें। जिस हिसाब को आपको ग्रेवी चाहिए, उसी हिसाब से आप इसमें पानी डालें। तो मुझे बहुत ज़्यादा ही ग्रेवी सूखी नहीं चाहिए तो मैंने अपने हिसाब से पानी डाला है। पानी डालने के बाद इसे आप ढक दें। फिर स्वाद अनुसार नमक डाल दें। अब मेरी ग्रेवी की क्वांटिटी बिल्कुल परफेक्ट है, मुझे इतनी ही ग्रेवी चाहिए, इतना ज़्यादा सूखी ना ज़्यादा ही रसेदार। इसको सर्व कर लें। पनीर रेडी हो चुकी है, इसका एक्चुअल कलर आ चुका है।